रिलीज होते ही राधे फिल्म में तोड़े सारे रिकॉर्ड्स थीटर से लेकर OTT प्लाटफॉर्म पर दिखा जबरदस्त क्रेज सल्मान खान की राधे फिल्म OTT और थीटर दोनों जगों पर रिलीज कर दी गई है जब कोई भी सलमान खान के फिल्म थियेटर में रिलीज होती है तो वो फिल्म का क्या क्रेज होता है वो आप सब जानते ही होगे सलमान के फैंस के लिए वो दिन किसी फेस्टिवल से कम नहीं होता लेकिन इस बार इंडिया में राधे फिल्म थियेटर में नहीं बलकि OTT प्लाटफॉर्म पर रिलीज की गई है और किसी को उम्मीद नहीं थी कि ये फिल्म को OTT पर भी इतना भारी भर कम रिस्पॉंस देखने को मिलेगा बता दे कि राधे फिल्म आज याने की 13 माई को Z5 पर 12 बजे रिलीज की गई थी और ये फिल्म रिलीज होते ही Z5 का पूरा सर्वर क्रैश हो गया सर्वर क्रैश होने का कारण था हेवी ट्राफिक सिर्फ ओपनिंग में ही 12 लाग 50 असार से भी जादा लोगों ने राधे फिल्म को देखने के लिए Z5 को ओपन किया था और इसके कारण पूरा एप्लिकेशन क्रैश हो गया उतना ही नहीं बलकि ये फिल्म को सिर्फ तीन घंटों में 30 लाग से भी जादा अधुक लोग देख चुके हैं अगर इस हिसाब से हम क्यालकुलेशन करें तो अगर ये फिल्म थियेटर में रिलीज होती तो पहले दिन 60 करोड से भी जादा ओपनिंग ले सकती थी और ये फिल्म को ओवर सीज में भी बहुत ही तगड़ा रिस्पॉंस मिल रहा है यानि कि राधे फिल्म ने एक बार फिर से प्रूफ कर दिया है कि जितना स्टारडम सल्मान खान का है उतना भारत में किसी अक्टर कान नहीं है क्यूंकि ऐसा पहली बार हुआ है कि जब किसी अक्टर के फिल्म OTT प्लाटफॉम पर रिलीज होती है और पूरा फ्लाटफॉम ही क्राश हो जाता है बात करें हम फिल्म की तो ये फिल्म एक आक्शन थ्रिलर फिल्म है जिसको ओडियन्स के दुआर आप पॉजिटिव रिव्यूज मिल रहे हैं कई सारे क्रिटिक्स ने ये फिल्म को पसंद किया है तो कई सारे को ये फिल्म एवरेज लगी है लेकिन ओवर ओल ये फिल्म एक अच्छी आक्शन फिल्म है तो दोस्तो इस पर आपका क्या रियाक्शन है हमें कॉमेंट करके जरूर बताएं